दोस्तों आप सभी से नमस्कार, आप देख रहे हैं Faridabad News. मैं धर्मेंद्र प्रताप सिंह। अभी दो तीन दिन पहले हमने आपको यहीं से एक लाइव रिपोर्ट दिखाई थी। यहाँ पर एक गाड़ी खड़ी थी, एक बाइक खड़ी थी, उसमें तोड़फोड़ हुई थी और इन्होंने शिकायत की थी कि बाइक वाले और कार वाले आकर इनके घर में घुस गए, मारपीट की। इनके साथ मारपीट हुई थी, पैरों में चोट आई है, कमर में चोट आई थी और इन्होंने उस दिन बताया था कि बहुत तगड़ी मारपीट हुई थी। अभी पता चल रहा है कि एक लड़का और एक लड़की गायब हो गए हैं, क्योंकि ये आगे की अपडेट है। तो हमने सोचा कि बताते हैं, पता करते हैं कि इस मामले में क्या अपडेट आई है। और ये ये भी बता रहे थे कि इनका नाबालिग लड़का कोई उठा ले गया, तो इसकी भी अभी थोड़ा सा अपडेट मिली है, वो भी आपको बताएंगे। आप लोग देख रहे हैं उत्तम नगर डबुआ कॉलोनी से लाइव हैं, गाजीपुर डबुआ गाजीपुर रोड के पास ये कॉलोनी पड़ती है। अब ये लोग बताएंगे इस मामले में क्या चल रहा है, जो लड़का लड़की गायब हैं वो कौन है, कहाँ गायब हो गए और इसकी जानकारी इनके पास कहाँ से आई। सर आपका क्या नाम है?
मेरा नाम कमलजीत है सर।
आपका भैया?
अमरजीत।
आपके साथ ही उस दिन मारपीट हुई थी?
हाँ जी।
अच्छा अच्छा, क्या कार्रवाई हुई उसमें?
अभी कोई कार्रवाई नहीं हो पाई।
शिकायत दे दी आपने?
शिकायत दे दी।
अच्छा अच्छा। हाँ जी भैया, आप जो कह रहे थे कि आपका नाबालिग लड़का सत्रह साल का कोई उठा ले गया तो आपको क्या पता चला, क्या वो सच में कोई उठा ले गया?
जी,
क्या जानकारी मिली आपको?
हमें पुलिस से जानकारी मिली है, वो लड़का एक लड़का एक दो जो हमारा लड़का है और लड़की कहीं चले गए हैं।
लड़का और लड़की कहीं चले गए हैं।
हाँ जी।
आपका लड़का जो हर्ष जो गायब हो गया।
हाँ जी, वो कहीं
तो ये उठाने की बात तो गलत निकली फिर वो।
सर हमें तो जैसा उस टाइम पे जब झगड़ा हुआ था उस टाइम पे वो यहीं था, हमने तो सोची ऐसा ही कुछ है कि, कि वही उठा के ले गए या कौन उठा के ले गया।
हम्म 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 हम्म
मैंने उस दिन भी ऐसे ही बोला था और आज भी ऐसे ही बोल रहा हूँ। हमें पुलिस के थ्रू जानकारी मिली है कि लड़का लड़की को लेके गया है।
हम्म हम्म। आपका लड़का और एक लड़की गायब हो गए, वो लड़की कहाँ की है?
ये उन्होंने लड़की भी पता नहीं जी कहाँ की है, वो तो वही बताएंगे कहाँ की है।
हम्म
लेकिन सबसे बड़ा गलत किया उसने जो वो लड़की को लेके गया है।
हम्म
घर आएगा उसको जूते इनसे मारूंगा और घर में मैं उसको घुसने नहीं दूंगा।
हम्म
उसने दोनों परिवारों की, जिसकी लड़की भी है बेचारे की, उसकी भी और हमारी भी बहुत बदनामी कराई है।
हम्म हम्म
हम शर्मिंदगी के मारे बहुत ज़्यादा शर्मिंदगी है हमें।
हम्म हम्म
उन्होंने बहुत बड़ी गलती करी है। अगर ऐसी कोई बात थी तो बैठ के समाधान हो सकता है।
हम्म।
अब इसका हम क्या करें, हम बहुत अफसोस कर रहे हैं।
नहीं तो आप कह रहे थे कि जो आपका लड़का है नाबालिग है और शादी कैसे हो गई ये तो बताओ।
सर हमने तो अभी उसका आधार कार्ड वगैरह देखा है, उसके आधार कार्ड में डेट ऑफ बर्थ 2001 है।
हम्म।
हाँ जी, उससे तो वो बाईस साल का।
तो नाबालिग तो नहीं है भाई साहब फिर आपने नाबालिग कैसे बता दिया उसको?
अब सर हम उस दिन इतने होपलेस थे सर, हमारे घर पे आके हमला हो गया, हम इतने होपलेस थे कि बस हमें ही पता है हम क्या से क्या कह रहे थे, हमें खुद को नहीं पता हमने क्या कहा है।
हम्म हम्म हम्म
हम इतने होपलेक्स थे।
तो एक, 2001 की जो डेट ऑफ बर्थ है, तो अब तो मुझे लगता है वो 22 साल का हो गया फिर तो।
हाँ जी सर, हिसाब से तो बाईस साल का हो गया सर, बालिग है सर।
हैं? तो बालिग है फिर। हाँ। और जो लड़की के बारे में कुछ जानकारी मिली, कितने साल की है वो?
जी। लड़की के बारे में मुझे तो जो जानकारी पुलिस वाले ने दी है, उन्होंने कहा लड़की अठारह साल की है, बालिग है लड़की। जो हमें पुलिस वालों के थ्रू जानकारी मिली है और उन्होंने कहीं शादी कर ली है, जिसकी हमें कोई खबर नहीं है, पुलिस के थ्रू ही हमें पता चला है।
हम्म। तो पुलिस के जरिए इनको पता चला कि इनका लड़का हर्ष किसी लड़की के साथ कहीं चला गया और पुलिस को बताया गया है कि शादी हो चुकी है दोनों की। अब ये कह रहे हैं कि लड़का आएगा जूते से मारेंगे, घर में घुसने नहीं देंगे, क्योंकि अगर शादी किसी से करनी है तो दोनों परिवारों के बीच में बैठ के उनकी सहमति से शादी करनी चाहिए थी और इस तरह से भाग के दोनों परिवारों को बदनाम करके शादी करना उचित नहीं है, इसीलिए इनको अपने लड़के पर गुस्सा आ रहा है। तो पुलिस ने बरामद कर लिया कि नहीं दोनों को भाई?
नहीं सर, मैं पुलिस से यही गुजारिश करूँगा कि उनको बरामद करके लाया जाए।
हम्म, हम्म,
हाँ जी, हो सकता है उनकी जान को ख़तरा भी हो,
हम्म, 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 हम्म।
हो सकता है जी उनकी जान को ख़तरा भी हो।
तो आपके पास कोई फ़ोन वगैरह नहीं है भाई तक?
नहीं, हमारे पास कोई फ़ोन वगैरह कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है। हमें जो भी इन्फॉर्मेशन दी है हमें पुलिस वालों ने दी है। उन्होंने बोला हमारे पास उनकी शादी का वो क्या बोलते हैं उसको कागज़ वगैरह जो भी है वो उनके पास व्हाट्सअप आ गया कहीं है जी।
हम्म, हम्म,
आर्य समाज में बता रहे हैं कहीं शादी कर ली, लेकिन इस चीज़ की हमें कोई जानकारी नहीं है, हमें पुलिस के थ्रू ही पता चला है।
हम्म, हम्म,
अगर घर आएगा तो मैं उसको जूते से मारूंगा, घर में घुसने नहीं दूंगा।
हम्म,
उसने हमारे दोनों परिवारों की बहुत ज़्यादा बदनामी करी है, कहीं बोलने लायक नहीं छोड़े हम।
हम्म, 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 हम्म,
ऐसा होना नहीं चाहिए। किसी भी, किसी का भी बेटा हो, चाहे मेरा हो, किसी और का भी हो, किसी की भी बेटी हो, उनको ऐसा करना नहीं चाहिए कभी भी।
हम्म, हम्म, हम्म,
भविष्य में भी आगे के लिए मैं सबसे भी गुजारिश करता हूँ कि भविष्य में ऐसा कोई काम ना करे। किसी की भी बेटी, किसी का भी बेटा, मेरे बेटे ने जो गलत काम किया उसको मैं सबक सिखा के रहूँगा।
हम्म।
ऐसी बात नहीं है कि मैं नहीं सबक सिखाऊंगा, मैं उसको सबक सिखाऊंगा।
सबक सर, आप ऐसे कानून तो आपको इजाज़त ही नहीं देता आप किसी के साथ मारपीट करो। कोई 18 साल का हो गया तो वो जो है अपना फैसला खुद कर सकता है, तो आपके लड़के ने ऐसा फैसला किया है,
तो सर, सर किया है तो कम से कम एक बार ऐसी बदनामी, अब सर वो केस करेगा उसको भी देखा जाएगा।
आपके खिलाफ केस कर देगा वो।
सर ऐसे उसको बहुत गलत किया, मैं कह रहा हूँ इतना नीचपना का काम किया है उसने कि हमें कहीं मरने डूबने की जगह नहीं है।
हम्म, अब परेशानी हो रही होगी आपको, है?
हम बहुत परेशान हैं, हम बहुत परेशान हैं सर।
हम्म, तो आपने अपने बेटे की कोई मिसिंग की कंप्लेन नहीं दी पुलिस को?
पुलिस से एक ही गुजारिश करूँगा। सर मैंने तो जो वो कंप्लेंट भाई नहीं दी थी, मैं तो उस दिन घर पे भी नहीं था, भाई ने कंप्लेंट दी थी सर, उसमें इन्होंने जो लिखा है वही लिखा है सर उसमें।
हम्म, हम्म, तो कहीं ऐसा तो नहीं आपके लड़के का उस लड़की से पहले से कोई अफेयर चल रहा हो, कुछ बातचीत चल रही हो?
सर ये मैं ये मेरे को नहीं पता सर।
हम्म,
बीच में एक दो बार आ, मेरे कानों में आई भी थी तो मैं उनके पापा को बता के भी आया था, लड़की के पापा को।
हम्म किसके पापा को? तो मिले थे ना आप उनसे?
मैं लड़की के पापा को बता के आया था।
नहीं तो क्या कौन है उनके पापा कुछ?
अब ये अब ये नहीं, मैं नाम नहीं जानता जी उनका।
अच्छा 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 अच्छा।
हाँ जी, मैं उनका नाम नहीं जानता।
हम्म।
अब
चलो उनसे भी मिलेंगे, उनसे भी पता करेंगे कि क्या चल रहा है, क्योंकि एक नई बात सामने आ गई है कि लड़का लड़की गायब हो गए, शादी कर ली, सर्टिफिकेट पुलिस को भेज दिया और पुलिस ने इनको बताया कि भाई तुम तो आरोप लगा रहे थे लड़के को किडनैप कर लिया गया है, जबकि आपके लड़के ने किसी लड़की के साथ शादी कर ली है। तो पुलिस ने शायद डांटा होगा कि आपने झूठ बोल दिया कि आपका लड़का कोई उठा ले गया है।
हाँ सर, पुलिस ने बो पुलिस ने बोला था मैं सर उस टाइम पे जब झगड़ा हो रहा था वो तो
वो तो सही बात है, देखिए आप ऐसे बोल देंगे कोई उठा ले गया, कोई उठा ले गया और बात कुछ और निकलेगी। भाई इतना बड़ा मैटर होता है किडनैपिंग का।
वो तो सर पुलिस तफ्तीश करेगी, वो तो तब पता चलेगा सर।
हम्म।
पुलिस पे हमें पूरा,
अब पुलिस को पता चल गया ना कि उठाया नहीं किसी ने, अपने आप उठ गया वो।
हाँ जी, पुलिस पे हमें पूरा भरोसा है, न्याय पे हमें पूरा भरोसा है, पुलिस निष्पक्ष जांच करेगी।
हम्म। तो कहीं ऐसे तो नहीं आपके खिलाफ भी मुकदमा बना दिया गया?
सर ये हमें कोई जानकारी नहीं है, ये हमें कोई जानकारी है, हमें पुलिस प्रशासन पे भरोसा है।
हम्म। हम्म। और आपने जो हमला हुआ उसकी शिकायत कर दी है?
उसकी शिकायत भाई ने कर दी है सर।
अच्छा अच्छा। तो कहाँ कहाँ फ्रैक्चर हो गया?
हाँ जी सर।
नहीं चोट दिखा रहे हो भाई?
ये उंगली कटी हुई है,
कटी है, फटी है, क्या है?
कट रही है,
फटी है जी वो सोजन।
हड्डी टूटी है।
हड्डी टूटी है। और जो ये इसने अपना वो कट्टा छुटाया था, हथियार छुटाए थे, जो रोड मारी थी यहाँ पे, तो यहाँ पे भी अभी जख्म है, छाती में उसने कट्टा की बट मारी है, वहाँ पे भी है जख्म।
हम्म। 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 तो भाई उस दिन आप लोग कोई वीडियो नहीं बना पाए जो है, अब आगे क्या कर रहे हैं, क्या कदम उठा रहे हैं?
आगे सर हमने अपनी, हमें भी अपनी उसका वो है, अब आज हमारे घर कोई और घुसा है, अब हमने भी उसी की सेफ्टी के लिए हम कैमरा लगवा रहे हैं सर।
उनसे हथियार बरामद करे ना,
अच्छा कैमरा इधर लगवा रहे हैं, अच्छा सीसीटीवी।
हाँ जी, हम इसी, हाँ जी, सीसीटीवी लगवा रहे हैं हम, हाँ जी, अपनी सेफ्टी के लिए, क्यों हमें भी खतरा है सर।
हम्म हम्म हम्म। हम्म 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 हम्म
जब हमारे घर में घुस के मार सकते हैं तो आगे भी ऐसा वो कर
हम्म हम्म
वो किसी के घर में भी घुस सकते हैं हथियार के बल पे,
सकते हैं।
हम्म
हथियार के बल पे वो किसी के भी घर पे हावी हो सकते हैं
हम्म।
भाई।
चलो देखते हैं इस मैटर में क्या निकल कर सामने आता है। जो उस दिन इन्होंने बताया था कि इनका लड़का कोई उठा ले गया और लड़का नाबालिग है, ये बात सही नहीं पाई गई है।
उनसे पुलिस पर उनसे पुलिस प्रशासन हथियार हथियार बरामद कर
आप बता रहे हैं जब ध्यान से देखा गया है, आधार कार्ड वगैरह और डॉक्यूमेंट्स वगैरह देखे गए हैं तो उसमें इनके लड़के हर्ष की डेट ऑफ बर्थ 2021 पाई गई है। इस हिसाब से लड़का 22 साल का हुआ और अब इनको पता चल रहा है कि लड़का किसी लड़की के साथ जो है कहीं चला गया और पुलिस को सर्टिफिकेट भेज दिया गया कि दोनों की शादी हो गई है।
नहीं,
इनको ये जानकारी पुलिस से ही मिली है, तो पुलिस से इनकी मांग है कि दोनों को बरामद किया जाए और आगे की कार्रवाई हो। बाकी इनका कहना है लड़का मिल गया और यहाँ पर आया तो जूते से मारेंगे और उसको घर में घुसने नहीं देंगे क्योंकि उसने गलत काम किया है, दोनों परिवारों को बदनाम करने का काम यहाँ पर हुआ है।
एक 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 चीज एक चीज बताओ, चलो लड़का लड़की चले गए, ठीक, वो घर पे आके ये कहते भाई आपका लड़का ऐसे ऐसे हमारी लड़की को लेके चला गया। ये नहीं है कि आप उसके घर पे जाके हथियार पिस्टल लगाना और अपहरण करना, जो मेरे को गाड़ी में डाल के ले जाते।
अपहरण कहाँ हो गया?
नहीं, मेरे को गाड़ी में डाल रहे थे यहाँ पर, गाड़ी में डाल के वो कहीं पे मार के फेंक देते, जो खुदा ना खास्ता यहाँ पे पब्लिक इकट्ठी ना होती, तो उनसे पुलिस प्रशासन ने क्या कार्रवाई की है? उनसे हथियार बरामद किए, क्या किया उनसे? भाई
पहले लड़का लड़की को तो बरामद कर लेने दो।
भाई चलो लड़का लड़की है, लड़का लड़की की कोई बात थी, लड़का लड़की चली गई तो घर पे आके कहते कि भाई आपका लड़का ऐसे ऐसे चले गया और ऐसे ऐसे हमारी लड़की हो, हम उनके साथ ना होते तो जब हमारी गलती थी। ये थोड़ी है मतलब कि यहाँ पे हथियार लगाना, वेपन, अत्याधुनिक खतरनाक वेपन लेकर किसी के घर में एंट्री करना, ये ये कौन से कानून में लिखा हुआ है?
चलो इसकी शिकायत दे दी है, इसकी भी कार्रवाई होगी, बाकी जो अपडेट मिलेगी आपको बताएंगे। अमरजीत हैं, गुस्से में है, कह रहे हैं उस दिन बड़ी पिटाई हुई थी और इनको जो है हथियार भी लगा दिए गए थे, तो उस दिन का गुस्सा इनका गया नहीं है।
नहीं, हथियारों के दम पे
इनका कहना है पकड़ा जाए उनको जो यहाँ पर आए थे, घर में घुस गए थे, मारपीट की थी और हथियार लगा दिए।
आगे वो किसी के किसी के भी घर में घुस सकते हैं हथियार लेकर। आप पुलिस प्रशासन उनसे बरामदगी नहीं करेगी तो वो किसी पे भी हावी हो सकते हैं हथियारों के बल पे, वो कोई क्राइम को भी अंजाम दे सकते हैं डिस्ट्रिक्ट फरीदाबाद में।
चलो देखते हैं क्या होता है दोस्तों। उत्तम नगर डबुआ गाजीपुर रोड से हम लाइव थे और उस दिन के मैटर की हमने आपको अपडेट दी है, क्योंकि हम क्या है फॉलो अप करते हैं केस का और जो अपडेट आती है वो दर्शकों को ज़रूर देते हैं। लेकिन जो दूसरा पक्ष है उससे भी हम संपर्क करने का प्रयास कर रहे हैं, उनसे भी पूछा जाएगा कि उन्हें क्या खबर है और वो इस मैटर में क्या चाहते हैं, उनसे भी बातचीत ज़रूर की जाएगी। Faridabad News से धर्मेंद्र प्रताप सिंह, नमस्कार।